वस्तुओं को छातने सौर्टिंग अफ अबजेक्ट्स में होने वाली समाने गलतियां तो बच्चों, पिछली वीडियो में आपने सीखा अलग-अलग आकरितियों की पहचान करके वस्तुओं को छातना इस वीडियो में हम वस्तुओं को छातने में होने वाली समाने गलतियों के बारे में जानेंगे आज छोटू की मैडम कक्षा में कुछ वस्तुओं लेकर आई है बच्चों ये देखो, मेरे पास कुछ वस्तुओं है क्या आप इन्हें पहचान सकते हो? मैडम एक वस्तुओं दिखाती है और पूछती है बच्चों क्या पहचान सकते हो कि यह वस्तुओं किस आकरिती की तरह दिखती है? मैडम ये गोल-गोल बॉल जैसी आकरिती है शाबाश आरती, सही कहा, ये है गोल-बॉल जैसी आकरिती मैडम ने अब दूसरी वस्तुओं दिखा कर पूछा बच्चों यह वस्तु किस आकरिती की तरह दिखती है? मैडम ये है डिब्बे जैसी आकरिती शाबाश छोटू, सही कहा, ये है डिब्बे जैसी आकरिती बच्चों, अब इस वस्तु की आकृती को पहचानो मैडम, ये तो बेलन जैसी आकृती है शाबाश आरती, सही कहा ये है बेलन जैसी दिखने वाली आकृती मैडम, ये तो आइसक्रीम के कोन जैसी दिखने वाली आकृती है शाबाश छोटू, सही कहा ये है कौन जैसी दिखने वाली आकृती? और बच्चों, ये है हमारे पास बेलन जैसी दिखने वाली आकृती. पर छोटु को यह समझ नहीं आया कि इन दोनों आकृतियों में क्या फर्क है? माडम, पर ये दोनों आकृतियां तो एक जैसी दिखती है. छोटु, तुम्हें क्यों लगता है कि ये दोनों आकृतियां एक जैसी है? माडम, ये देखिए, इस आकृति का तला गोल है और दूसरी आकृति का भी तला गोल है. छोटू तुमने सही कहा इन दोनों आकरतियों का तला गोल तो है पर अगर हम इन दोनों आकरतियों को उपर से देखें तो बेलन जैसी आकरती उपर से भी गोल है और कौन जैसी आकरती उपर से नुकीली है अच्छा ऐसा है चलो, अब इन दो चीजों में से बेलन जैसी आकरिती और कौन जैसी आकरिती पहचान कर बताओ बच्चों, क्या आप इन बस्तुओं की आकरिती को पहचान सकते हो? मैडम, इसकी आकरिती तो बेलन जैसी है शाबाश पिंकी, ये बेलन जैसी आकरिती है मैडम, इसके आकरिती तो कौन जैसी है? शाब बाज छोटू, यह कौन जैसी आकरिती है? बज्जों, आपका भी उत्तर यही था ना? तो आपने देखा, बेलन जैसी दिखने वाली आकरिती दोनों तरफ से गोल होती है पर आइसक्रीम के कौन जैसी दिखने वाली आकरिती एक तरफ से गोल और एक तरफ से नुकीली होती है आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में हमने वस्तूओं को छाटने में होने वाली सामान्य गलतियों के बारे में जाना मुझे आशा है कि आप यहाँ विशा ठीक से समझ गए होंगे बाई बच्चों